Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए ब्यूटीफुल सा ये ड्रेस। अभी मैंने कुछ दिन पहले कान्हा जी की एक ड्रेस बनाई थी नेट और खाली लेस की हेल्प से, तो उसके साथ मैं यहाँ पे पगड़ी बना रही हूँ। ये तक पगड़ी हम तीन नंबर कान्हा जी के लिए देखिए बना रहे हैं। ये मैंने सिंपल सा बेस कट कर लिया। बेस कट करना मैंने पहले भी वीडियोस में बताया हुआ है। और ये देखिए तीन पॉइंट दो इसकी लंबाई है और एक पॉइंट दो इंच इसकी चौड़ाई है। और मैंने इस तरीके से शेप दे दिया है। अगर आपने सिंपल बेस की कटिंग नहीं देखी है पगड़ी की, तो मैं आप पगड़ी के बेस कटिंग की आपको मैं वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और ये देखिए सिंपल जो हमारी लेस है, मैंने यहाँ पे नौ इंच की यहाँ से कट कर लिया और इसकी किनारी पे गोल्डन कलर का गोटा था वो मैंने अलग कर लिया है। अब ये सिर्फ हमारी लेस रह गई है। अब इस तरीके से हमें हल्की हल्की सी प्लीट्स लगानी है और प्लीट्स लगा के सारी इकट्ठा करके इस तरीके से धागे से हमें बांध देना है। तो इस तरीके से हमारी पगड़ी में लगाने के लिए कलगी तैयार हो जाएगी। और बस हमें क्या करना है, यहाँ से जो किनारी है नीचे की उसको हमें धागे से इस तरीके से कुछ देर तक बांध देना है और बस नॉट लगा के यहाँ से धागे को कट कर देना। तो आपकी यहाँ पे हैवी कलगी बन जाएगी। अगर आप चाहें तो नेट के फैब्रिक को भी डबल करके उस पर प्रेस लगा के इस तरीके की कलगी बना सकते हैं, लेकिन हम हैवी पगड़ी बनाएंगे तो मैंने लेस का ही यहाँ पे देखिए कलगी बना के रेडी कर लिया। अब हम देखिए पगड़ी बनाने के लिए जो हमने यहाँ पे पेस्टिंग का पीस कट किया उसकी किनारे पे इस तरीके से ग्लू लगाएंगे। अगर ग्लू करनी है तो आप सिंपल फैब्रिक ग्लू भी यूज़ कर सकते हैं। कई तरीके का फैब्रिक ग्लू मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। और इसके बाद देखिए हमें यहाँ से इस तरीके से जो ये हमारे कट लगाए हुए हैं इसको हमें ऐसे मोड़ देना है। मोड़ने के बाद इसे प्लेन सरफेस पे रख के इसको बिल्कुल प्लेन कर लेना है इस तरीके से। और उसके बाद हम अंदर यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे और छोटा सा जो हमारा सर्कल है उसको हम लगा देंगे, जिससे कि जो बेस का जो सरफेस है वो बहुत अच्छे से मजबूत हो जाएगा, थोड़ा हार्ड हो जाएगा। अब हमारा देखिए यहाँ पे इस तरीके से ये रेडी हो गया। और एक सर्कल आप ऊपर भी लगा सकते हैं देखिए यहाँ पे, लेकिन मैंने नीचे लगाया तो इस टाइम मैं ऊपर नहीं लगा रही हूँ क्योंकि कलगी वगैरह लगा के काफ़ी हैवी हो जाती है हमारी पगड़ी। अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये हमारा पगड़ी का लगभग बेस बन के रेडी हो गया। अब ये देखिए इस तरीके से हम तिरछा यहाँ पे ग्लू लगाएंगे। और ये देखिए हमने यहाँ पे पट्टी तैयार की हुई है मैंने, ये हमारी नेट के फैब्रिक की ही है। और इसको बैक साइड में आधे हिस्से तक इस तरीके से लगा देंगे। और अब जब हम यहाँ से ऊपर की साइड जाएंगे, एक साइड से हमारी पट्टी नीचे आएगी और एक साइड से ऊपर। ये देखिए हमने यहाँ पे ऊपर इस तरीके से पट्टी चिपका दी है। अब देखिए इस साइड में हम आएंगे राइट साइड में, तो ये पट्टी हमारी जो कपड़े की है वो नीचे आती जाएगी और दूसरी साइड से हम घुमा के ऊपर लाते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से चिपकाई, आधी दूरी तक जो हमारा बैक साइड होता है ना, आधी दूरी तक ही चिपकाना है और इस साइड से ही पट्टी हमें इस तरीके से ऊपर ले जानी है। बस आप एक बार यहाँ पे इस तरीके से राउंड कंप्लीट कर लेंगे तो फिर आपकी पगड़ी अपने आप ही आराम से बनती जाएगी, कोई भी कंफ्यूजन भी नहीं होगी। बस एक लेयर हमें अच्छे से यहाँ पे सेट करनी होती है। अब बस हमारा इधर से ऊपर से लेते जाएंगे, हमारा बैक साइड भी कवर होता जाएगा और ये देखिए हमारा फ्रंट साइड भी ऐसे कवर होता जाएगा। अब इधर से हम देखिए नीचे से पट्टी आगे लाएंगे, ग्लू अपनी लगाते जाएंगे और पट्टी से अपना पूरी पगड़ी के बेस को कवर कर लेंगे। और वीडियो मैंने बिल्कुल भी फास्ट नहीं की हुई है, जिससे कि अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। वीडियो मैं बिल्कुल नॉर्मल स्पीड में ही बना लग बना रही हूँ, स्पीड मैंने बिल्कुल भी तेज़ नहीं किया। तो आप इसको वीडियो को देख के अपने कान्हा जी के लिए अपने घर पे आराम से अपने आप से हैवी पगड़ी बना पाएंगे। मार्केट में पगड़ी मिल भी जाती हैं, लेकिन जो अगर आप अपने हाथ से बनाते हैं ना तो उसकी जो मजबूती होती है वो एक अलग ही होती है। और अपने हाथ से बनाने की कान्हा जी की सबको इच्छा होती है कि हम अपने कान्हा जी के लिए ऐसे ड्रेस बनाएं। तो आप इस तरीके से किसी भी साइज़ के कान्हा जी के लिए हमसे पगड़ी बना सकते हैं। अब हमारा देखिए पूरा राउंड कंप्लीट हो गया और हमारी पगड़ी बिल्कुल अच्छे से कवर हो गई है। हम क्या करेंगे, एक लेयर मैं यहाँ पे और लगाऊंगी, जिससे कि और भी हमारी पगड़ी का जो है लुक सुंदर सा आएगा। इसको आप अपने हिसाब से कितना मर्जी भी उतना हैवी कर सकते हैं। मार्केट में इतनी हैवी नहीं मिलती है, मिलती हैं लेकिन इतना हैवी नहीं होती है जितना हम खुद से बना लेते हैं। बस हमारा पूरा राउंड कंप्लीट हो गया और पूरा बेस हमारा नेट के फैब्रिक से कवर हो गया। और अगर आप ग्लू गन से लगाते हैं तो थोड़ा सा आपको ये ध्यान देना होगा, क्योंकि ग्लू गन बहुत ही ज़्यादा गर्म होती है, तो उसको थोड़ा सा सावधानी से यूज़ करें। और ये देखिए हमारा बैक साइड में थोड़ा सा कपड़ा हमने कट करके बेस के अंदर ले जाके चिपका दिया, तो हमारा यहाँ पे बेस बन गया। और ये देखिए मैंने जो लेस है ना वो उसी वाली लेस में से ये जो गोल्डन कलर की है उसमें से उधेड़ दी है, अलग कर दिया है। इसी को मैं अपनी यहाँ पे पगड़ी पे लगा दूंगी, जिससे कि हमें कोई भी एक्स्ट्रा मटेरियल वगैरह यूज़ ना करना पड़े। आप यहाँ पे स्टोन चेन या अदर कोई लेस वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमने बस सिंपल एक तिरछी सी लेयर यहाँ पे अपनी लेस की लगा दी है। ये देखिए बहुत चिपकता है, ये बहुत जल्दी गलने लगता है जो ग्लूगन होता है। आप देखिए इससे हमारा अपने आप ही हैवी लुक आ जाएगा। और बस हमें यहाँ पे सेंटर में इस तरीके से कलगी को चिपका देना। कल भी कलगी जब भी आप लगाएं ना तो पगड़ी को बिल्कुल सीधा रखें, और सीधा रखने के बाद ये देख लें कि कलगी हमारी तिरछी तो नहीं हो गई है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारी कलगी जो होती है तिरछी हो जाती है, वो ऐसा होता है कि हमारा हाथ से थोड़ा बहुत तिरछा हम लोग लगा देते हैं, जैसे स्टार्टिंग में हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं तो ऐसा हो जाता है। तो बस आप ये देख लीजिए कि आपकी जो कलगी लगी है पगड़ी पे वो बिल्कुल सीधी लुक आए। देखिए अभी हमारी बिल्कुल सीधी कलगी लग गई है और मैं यहाँ पे एक पिंक कलर का ही फ्लावर लगा दूंगी। तो बस हमारी हैवी पगड़ी यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगी। देखिए इसमें कोई भी स्टोन, मोती कुछ भी हमने एक्स्ट्रा नहीं लगाया, सिर्फ ये लेस थी और मेरी नेट थी जो जैसे मैंने खाली ड्रेस बनाई हुई है। तो ये हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्ण।